हेलो गाइस, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको Central Bank Of India के RD के बारे में यानी Recurring Deposit के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। जैसे कि अगर आप Central Bank Of India में अगर RD करते हैं तब न्यू interest rate के अनुसार आपके RD के ऊपर कितने interest rate दिया जाएगा, RD का बेसिक Features और Benefits का रहेगा, senior citizens के लिए एक्स्ट्रा का बेनिफिट दिया जाएगा और साथ ही साथ एक एग्जाम्पल के तौर पे भी बताएंगे कि अगर आप Central Bank Of India में अगर हर महीना 2000 करके RD एक साल या फिर पाँच साल या फिर मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं तब तीनों अलग सिचुएशन में कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। ये सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, जैसे कि मैं एक वीडियो में कहता हूं कि अगर आप किसी भी bank में अगर RD करते हैं यानी Recurring Deposit करते हैं तब पहले उस Recurring Deposit का Features और Benefits आपके लिए जानना जरूरी होता है ताकि इन फ्यूचर आपके लिए कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले जान लेते हैं Central Bank Of India के RD के बेसिक Features और Benefits के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर RD ड्यूरेशन की बात करें यानी कितना दिन के लिए आप RD कर सकते हैं तब मिनिमम छह महीने से दस साल के बीच में किसी भी टाइम के लिए आप RD कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि आपका RD के बीच में थ्री मंथ्स का मल्टीपल्स रहेगा। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अगर आप चाहे तो छह महीने के लिए, नौ महीने के लिए, बारह महीने के लिए, पंद्रह महीने के लिए, अठारह महीने के लिए यानी इसी तरह से आप RD कर सकते हैं। अगर आप सात महीने के लिए या फिर अगर आप आठ महीने के लिए अगर RD करना चाहते हैं तो आप RD नहीं कर पाएंगे। या तो आपको छह महीने के लिए RD करना होगा या फिर अगर आप चाहे तो नौ महीने के लिए RD कर सकते हैं। ठीक इसी तरह से छह महीने से एक सौ बीस महीने के बीच में यानी छह महीने से दस साल के बीच में आप RD कर सकते हैं। अगर मिनिमम RD अमाउंट की बात करें तब हर महीने में मिनिमम एक सौ रुपया से आप RD कर सकते हैं। और यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट नहीं दिया गया है, यानी मैक्सिमम जितना भी अमाउंट आप चाहे आप हर महीने में RD कर सकते हैं। अगर नॉमिनेशन फैसिलिटी की बात करें तब वो भी फैसिलिटी दिया गया है, यानी अगर आप चाहे तो आपका RD के लिए आप किसी को नॉमिनी भी रख सकते हैं। अगर पेनल्टी चार्जेस की बात करें यानी किसी महीने में अगर आप RD के इंस्टॉलमेंट नहीं दे पाए तब उस सिचुएशन में पेनल्टी चार्जेस लगेगा। जैसे कि अगर आप छह महीने से अगर पाँच साल के बीच में RD करते हैं और अगर आप किसी महीने में अगर RD के इंस्टॉलमेंट नहीं दे पाए तब हर एक सौ रुपया के लिए डेढ़ रुपया चार्जेस लगेगा। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अगर आप छह महीने से पाँच साल के बीच में अगर आप RD करते हैं और अगर आपका RD का इंस्टॉलमेंट अगर एक हज़ार रुपया है और अगर आप RD का इंस्टॉलमेंट अगर किसी महीने में अगर नहीं दे पाए तब उस सिचुएशन में एक हज़ार रुपया के लिए पंद्रह रुपया आपको चार्जेस देना होगा। और अगर आपका RD का टेन्योर अगर पाँच साल से दस साल के बीच में है, यानी अगर आप पाँच साल से ज़्यादा टाइम से अगर दस साल के बीच में RD करते हैं और किसी महीने में अगर आप RD का इंस्टॉलमेंट नहीं दे पाए तब हर एक सौ रुपया के लिए दो रुपया चार्जेस लगेगा। यानी अगर आपका RD का इंस्टॉलमेंट अगर एक हज़ार रुपया है तब उस सिचुएशन में बीस रुपया आपको पेनल्टी देना होगा।
अगर प्रीमैच्योर विड्रॉल की बात करें तब वो भी फैसिलिटी दिया गया है, यानी आरडी करने के बाद अचानक अगर आपके पैसे की जरूरत होता है तो अगर आप चाहे तो आपका आरडी का अमाउंट मैच्योर होने से पहले ही आप बैंक से उठा पाओगे। तो गाइस ये सब थे इस बैंक का आरडी का बेसिक फीचर्स और Benefits जो आपके लिए जानना जरूरी था। तो चलिए आप जान लेते हैं कि अगर आप Central Bank Of India में अगर आरडी करते हैं तब न्यू interest rate के अनुसार आपके आरडी के ऊपर कितने interest rate दिया जाएगा। लेकिन interest rate बताने से पहले एक बात मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप सीनियर सिटीजन है, यानी अगर आपका उम्र अगर 60 साल या फिर अगर 60 साल से ज्यादा है, तब इस बैंक में आरडी करने पर आपका जो इंटरेस्ट दिया जाएगा वो नॉर्मल interest rate से 0.50% आपको ज्यादा इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो senior citizens के लिए काफी अच्छा बेनिफिट यहाँ पे दिया गया है। तो स्टार्टिंग जो interest rate है, यानी अगर आप 6 महीने के लिए या फिर अगर आप 9 महीने के लिए अगर आप आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 5.50% और senior citizens के लिए interest rate रहेगा 6%। अगर आप 1 साल से 3 साल के कम के टाइम के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.75% और senior citizens के लिए interest rate रहेगा 7.25%। अगर आप 3 साल से 5 साल के कम के टाइम के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.50% और senior citizens के लिए interest rate रहेगा 7%। और अगर आप अगर 5 साल से 10 साल के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.25% और senior citizens के लिए interest rate रहेगा 6.75%। तो गाइस चलिए आप एक एग्जांपल के तौर पे जान लेते हैं कि अगर आप Central Bank Of India में अगर हर महीना 2000 करके आरडी अगर 1 साल या फिर 5 साल या फिर 10 साल के लिए करते हैं तब तीनों अलग सिचुएशन में जनरल सिटीजन या फिर senior citizens के लिए कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। तो गाइस अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी अगर 1 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 24,890 रुपया का। गाइस अगर आप senior citizens के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी अगर 1 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 7.25% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 24,960 रुपया का। गाइस अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी अगर 5 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.25% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 1,41,050 रुपया का। गाइस अगर आप senior citizens के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी अगर 5 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 1,42,900 रुपया का। और गाइस अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी 10 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.25% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 3,33,370 रुपया का। और गाइस अगर आप senior citizens के लिए अगर हर महीना 2000 करके आरडी 10 साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा 3,42,640 रुपया का। तो गाइस अगर ओवरऑल देखा जाए तो Central Bank Of India का जो आरडी के ऊपर interest rate है वो आज के टाइम पे बहुत ही स्टैंडर्ड interest rate है। और जैसे कि आप जानते ही होंगे कि Central Bank Of India एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, तो सिक्योरिटी के मामले में भी काफी सिक्योर बैंक है। तो अगर आप किसी सिक्योर जगह आरडी करना चाहते हैं और अगर आप अपने आरडी के ऊपर इतने interest rate बने और संतुष्ट होंगे तब Central Bank Of India आपके लिए एक सही ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.